Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे STAFF SELECTION COMMISSION की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि friends stenographer grade C and D examination 2020 के लिए इनवाइट की गई है। इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस क्या है, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसीजर है, इसके बारे में हम बात करेंगे। और इससे पहले फ्रेंड्स फॉर्म फिलअप का वीडियो अवेलेबल है, अगर आपने फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो कैसे करना है उसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बात करते हैं अब इसके अप्लाई प्रोसीजर के बारे में, इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में और इसके सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में। तो फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है ये है आपके stenographer grade C and D examination 2020 के लिए और आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं 10 अक्टूबर 2020 से 4 नवंबर 2020 तक। अगर फ्रेंड्स आप ऑनलाइन पेमेंट करते हैं तो 6 नवंबर तक आप पेमेंट कर सकते हैं, ऑफलाइन करते हैं तो फ्रेंड्स आप 10 नवंबर तक आप अपना पेमेंट कर सकते हैं। इसका जो एग्जाम है वो 29 मार्च 2021 से 31 मार्च 2021 के बीच में कंडक्ट किया जाएगा। अब यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये stenographer grade C and D के लिए है। अगर आप दोनों के लिए अप्लाई करना चाहें दोनों के लिए कर सकते हैं, अगर आप एक के लिए अप्लाई करना चाहें एक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। स्टेनोग्राफी की नॉलेज आपको होनी चाहिए तभी फ्रेंड्स आप इसमें एप्लीकेबल होंगे। अब यहाँ पर जो वैकेंसीज की लिस्ट है, कितनी वैकेंसीज हैं आपके यहाँ पर, वो बाद में यहाँ पर जारी की जाएंगी और जैसे ही जारी होंगी हम आपको अपडेट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपके पीएच कैंडिडेट के बारे में जानकारी दी गई है, वो आप कैटेगरी चेक कर सकते हैं अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं। नेशनलिटी की बात करें तो ऑल इंडिया जॉब होती है, कोई भी इसमें आवेदन कर सकता है। एज लिमिट फ्रेंड्स यहाँ पर ध्यान से आप चेक कीजिएगा, जो कि 1/8/2020 को काउंट होने वाली है। अगर आप ग्रेड सी के लिए अप्लाई करते हैं तो 18 से 30 साल आपका एज रहेगा। स्टेनोग्राफर ग्रेड डी के लिए करते हैं तो 18 से 27 साल आपका एज रहेगा। अगर आपकी एज मान लीजिए 27 साल या उससे कम है तो फ्रेंड्स आप दोनों ही पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हो जाएंगे। पर मान लीजिए आपकी एज है 28 साल, 29 साल या फिर 30 साल इस तारीख को 1/8/2020 को, तो आप ओनली ग्रेड सी के लिए ही एप्लीकेबल रहेंगे। इसलिए एज क्राइटेरिया बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जिस पोस्ट के लिए एलिजिबल होंगे वो आपका एज लिमिट तय करेगा, इसलिए अपनी एज लिमिट को चेक कर लें। अगर बात करें एज रिलैक्सेशन की, मान लीजिए 27 साल आपकी मैक्सिमम एज है जो कि जनरल कैंडिडेट के लिए ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए रहेगी। अगर आप एससी या एसटी, ओबीसी, पीएच, एक्स सर्विसमैन है तो आपको अपर एज में छूट मिल जाती है और 1/8/2020 को ही आप ये काउंट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो रिजर्वेशन क्राइटेरियाज हैं इसके बारे में जानकारी दी गई है, आपके सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी दी गई है, जिसमें फ्रेंड्स मान लीजिए आप एससी, एसटी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस या पीएच किसी भी कैटेगरी के लिए क्लेम करते हैं तो फ्रेंड्स जो इसकी क्लोजिंग डेट है तब तक आपके पास ये फॉर्म होना चाहिए। उसके बाद की डेट का इशू फॉर्म बाद में मान लीजिए आप सेलेक्ट होते हैं, डीवी में जाते हैं और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, तो इसके लास्ट डेट के बाद का अगर आप वहां पर कास्ट सर्टिफिकेट शो करते हैं तो फ्रेंड्स वो एप्लीकेबल नहीं माना जाएगा। इसलिए लास्ट डेट से पहले, क्योंकि अभी टाइम है, आप बनवाना चाहें अपना कास्ट सर्टिफिकेट वो आप बनवा सकते हैं।
एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं तो देखिए एक आठ दो हज़ार बीस तक आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कंप्लीट होना जरूरी है और बारहवीं क्लास पास आउट होना जरूरी है। अब चाहे आप ग्रेजुएशन कर रहे हो, पीजी कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ट्वेल्थ क्लास पास आउट होना जरूरी है और एक आठ दो हज़ार बीस तक आपका ये कंप्लीट होना चाहिए। अगर मान लीजिए आप डिप्लोमा कैंडिडेट हैं, डिप्लोमा पास आउट कैंडिडेट है, तो उसमें एक ऑप्शन भी है ट्वेल्थ क्लास पास आउट साथ में इक्विवेलेंट। तो डिप्लोमा कैंडिडेट को इक्विवेलेंट माना जाता है ट्वेल्थ पास के, तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बोर्ड वाले सेक्शन में या यूनिवर्सिटी सेक्शन में आप अदर का ऑप्शन चूज कर सकते हैं और उसके बाद इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। इसमें फ्रेंड्स इसलिए ध्यान से आपसे कहा गया है कि ट्वेल्थ क्लास का जो भी प्रूफ है वो आपके पास एक आठ दो हज़ार बीस से पहले का होना चाहिए। प्रूफ का मतलब यहाँ पर जो रिजल्ट है वो आपका जारी हो जाना चाहिए एक आठ दो हज़ार बीस तक। अगर इसके बाद आपका जारी हुआ है आप इसमें एप्लीकेबल नहीं होंगे। कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में हम वीडियो बनाकर बात कर चुके हैं। इसके बाद है डेट का ऑप्शन। तो फ्रेंड्स ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है कि एप्लीकेशन जो भी विदाउट डेट पहुंचेंगी, फोटोग्राफ में अगर आपकी डेट नहीं है, किस दिन आपने फोटो क्लिक की है, तो फ्रेंड्स वो फॉर्म आपका रद्द कर दिया जाएगा। इसलिए इस चीज का ध्यान रखना है और उसके अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पर डिटेल्स को चेक करना है। एप्लीकेशन फीस फ्रेंड्स हंड्रेड रुपीज रहती है, जो कि जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट को ही पे करनी होती है। वुमेन कैंडिडेट किसी भी कैटेगरी की SC, ST, PH, ex serviceman candidate को कोई भी पेमेंट नहीं करना होता है। आप अभी जो पेमेंट है ऑनलाइन या ऑफलाइन जैसे भी करना चाहें वैसे कर सकते हैं। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन की लिस्ट मिल जाती है आपको। तो यहाँ पर देखिए आपके जो सेंटर कोड्स हैं वो आपको दिए गए हैं, रीजन दिए गए हैं। तो आप जिस भी रीजन से इसको अप्लाई करते हैं, पहली पहला सेंटर आप जिसमें सेलेक्ट करते हैं फॉर्म में, उसी से रिलेटेड आपको बाकी के जो सेंटर्स हैं वो आपको फिल करने होंगे। तो मैक्सिमम तीन सेंटर्स आपको फिल करने ही होंगे अगर आप इस फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो। इसके बाद है स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, जैसा कि आप जानते होंगे, जिसमें फ्रेंड्स अगर आप स्टेनो की जो है तैयारी कर रहे हैं तो तीन सेक्शन में एसएससी आपका जो एग्जाम है स्टेनोग्राफर का वो लेता है, जिसमें उनतीस तीन दो हज़ार इक्कीस से इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस तक आपका ये एग्जाम होगा। जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, जनरल अवेयरनेस के 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, जनरल इंग्लिश एंड आपके कंप्रेशन के 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के रहते हैं। तो इंग्लिश का एक बड़ा पार्ट रहता है इसमें, आधा पार्ट आपका इंग्लिश का है, बाकी आधा पार्ट फ्रेंड्स जनरल अवेयरनेस और जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग का रहता है। दो घंटे का समय मिलता है आपको यहाँ पर और ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होते हैं, एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा, नेगेटिव मार्किंग वन फोर्थ की मतलब 0.25 मार्क्स की आपकी यहाँ पर रहती है। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आप रीचेकिंग का जो प्रोविजन है वो यहाँ पर नहीं है। इसके बाद आपको यहाँ पर दिया गया है सिलेबस, तो सिलेबस की जानकारी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पर तीनों ही सेक्शन का दिया गया है। इसके बाद है स्किल टेस्ट इन स्टेनोग्राफी, क्योंकि स्टेनोग्राफी आप यहाँ पर जो एग्जाम है वो स्टेनोग्राफी का है, तो स्टेनोग्राफी आपकी होगी ही। इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिया गया है, देखिए स्टेनोग्राफर ग्रेड डी, की अगर बात करें इंग्लिश में तो यहाँ पर 50 मिनट का आपको समय मिलता है और अगर यहाँ पर बात करें हिंदी के लिए तो पैंसठ मिनट का आपको समय मिलता है। स्टेनोग्राफर सी के लिए बात करें तो 40 मिनट आपको समय मिलता है इंग्लिश के लिए, 55 मिनट मिलता है हिंदी के लिए। अब यहाँ पर जो स्पीड है वो मिनिमम आपको यहाँ पर दी गई है इंग्लिश एंड हिंदी में कि कितनी कितनी स्पीड आपकी यहाँ पर होनी चाहिए अगर आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो। स्टेनोग्राफी फ्रेंड्स नॉलेज बहुत होना जरूरी है क्योंकि यहाँ पर सिंपल टाइपिंग नहीं होती है, स्टेनोग्राफी अलग तरह की एक आपका यहाँ पर कोर्स है। अगर आपने वो नहीं किया है या फिर आपको स्टेनोग्राफी नहीं आती है तो आप इसमें एप्लीकेबल नहीं होंगे। इसके बाद वैलिड आईडी प्रूफ आपके पास होना जरूरी है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में फ्रेंड्स आपको आपके जो डिपार्टमेंट्स हैं वो आपको चूज करने होंगे और वो आपके डीवी के टाइम होंगे, तो इसलिए आपको अभी टेंशन लेने की जरूरत इस चीज की नहीं है कि आपको कौन सा यहाँ पर डिपार्टमेंट मिलेगा। अब इसके बाद जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा इसमें फ्रेंड्स जनरल कैंडिडेट को 30%, ओबीसी ईडब्ल्यूएस को 25% और इसके अलावा अदर कैटेगरी को 20% मिनिमम लेके आने होंगे। ये मिनिमम है, ये कट ऑफ का मतलब ये नहीं है कि इतने ही लाने पर आप आगे की प्रोसेस में पार्ट ले सकते हैं। मिनिमम इतने तो लाने ही होंगे। आगे जो भी कट ऑफ जाएगी उसके बारे में जब रिजल्ट आएगा उसमें आपका जो नंबर आएगा तो वो आपको पता वहां पर लग जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको जो ये फॉर्म फिल करना है वो बिल्कुल सही फिल करना है और क्लोजिंग डेट से पहले फिल करना है। अगर आप कोई भी गलती करते हैं, कोई भी आप एरर करते हैं तो फ्रेंड्स उसके जिम्मेदार आप स्वयं खुद होंगे, एसएससी इसकी जिम्मेदारी नहीं लेगा और आप कोई भी एडिट नहीं कर पाएंगे। और फोटोग्राफ फ्रेंड्स प्लीज ध्यान रखिए डेट के साथ ही अप्लाई किए, अगर बिना डेट के आप अप्लाई करते हैं तो फ्रेंड्स उसकी प्रॉब्लम आपको ही होगी। अब यहाँ पर इस सेक्शन में आपको दिया गया है कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस भी हम पहले ही अपलोड कर चुके हैं। आप डिटेल्स को चेक कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंग ही आप अपने फॉर्म को फिल कीजिए और प्लीज कोई गलती ना कीजिए। इसके बाद यहाँ पर एनेक्सर दिए गए हैं या सर्टिफिकेट्स फॉर्मेट दिए गए हैं, आपको कैसे कैसे फॉर्मेट यहाँ पर लगाने हैं उन सभी फॉर्मेट के आपको यहाँ पर दिए गए हैं सेक्शंस। इसके बाद आपके एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन के कोड दिए गए हैं। अब यहाँ पर आप अपर जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो कोई भी आप शो करें, कोई दिक्कत नहीं है, पर ये ध्यान रखिएगा आपको ट्वेल्थ की डिटेल्स फिल करना जरूरी है क्योंकि जो ये वैकेंसी है ये ट्वेल्थ पास आउट की ही रहेगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने आपको जो भी डिटेल यहाँ पर बताई है एसएससी स्टेनोग्राफर के बारे में, अगर यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है ये डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप एप्लीकेबल है, एलिजिबल है इस एग्जाम के लिए आप अप्लाई कीजिए। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए और ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.